हेलो क्या वाज्ट, बुर्वाणिवी स्टेट्स, आज आ पढ़ेंगे लेसा थार्ड इंग्लीश आपको वाली काउसी स्टॉप्टीज दें, देखिए क्या है, फुर्षण आपका, what are cardinal numbers, क्या पढ़ेंगे आजा, cardinal numbers, cardinal numbers क्या है, देखिए, अब cardinal numbers will give you an exact answer, इस होता है, 60, अब cardinal number will give you an exact answer, एक cardinal number, जो आपको एक 60 answer देगा, एक 60 answer देगा, वो क्या है, cardinal number है, for example, देखिए, एक चांपर में क्या है, 6 girls, तो ये 6 आपका क्या है, ये cardinal number है, आपको पता है कि कितली girls है, 6 है, और ये देखिए, 1 y, 1 y, इसमें 1 क्या है, cardinal number है, क्यों, क्योंकि आपको पता है कि लड़का कितना है, 1 है, ये देखिए 50 balls, ये 50 आपका क्या है, cardinal number है, क्योंकि आपको पता है, 50 balls है, अगर दिखा होता, many balls, many boys, many girls, तो आपको पता नहीं होता, many में 2 भी हो सकते, 5 भी हो सकती है, 10 भी हो सकती है, तो जो आपको, जो नंबर, एक नंबर, जो आपको exact answer देगा, एक 60 answer देगा, उसे क्या कहते है, cardinal number कहते है, आपको ये अपनी अपनी classwork की copy में, नीक एड क्ली, राइट करना है, over, underline all the cardinal numbers, जैसे मैंने आपको ये अपनी cardinal number बताया है, जैसे आपको इसमें क्या करना है, cardinal number पे underline करता है, देखी क्या लिखे है, 1, 2, बकल, 5, 2, 3, 4, open the door, इसमें देखी cardinal number पे आपको क्या करना है, underline करना, जैसे ये 1 है, ये cardinal number हुआ, देखी कि इसमें मैंने underline किया है, एक आपको समझने के लिए पैसे ही, 2 है, 2 भी क्या है, cardinal number पे आप underline करेंगे, उसके बाद के यहां 3 है, 3 भी क्या है, cardinal number है, आपको इसमें क्या करना है, underline करना है, और 4 है, 4 भी क्या है, cardinal number पे आपको क्या करना है, underline करना है, ये आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, और लिखने के बाद cardinal number के नीचे underline कर ठीक है बस इतना ही करना है आपको नीट एंट क्रीम अपने कोपी में से राइट करना है ओके थैंक यू